किसान भाइयों, हिमाचल प्रदेश फल राज्य के रूप में जाना जाता है, पर आज इसने अपनी पहचान बेमौसमी सब्जी उत्पादन में भी बना ली है। आज का किसान अपना चहुतरफा विकास करना चाहता है, जिसके लिए वो जागरूक होकर कृषि और गैर कृषि क्षेत्र में नई तकनीकों के सहारे विकास के पथ पर बढ़ रहा है। बेमौसमी सब्जी उत्पादन से जहाँ प्रदेश के किसानों की आर्थिकी में सुधार हो रहा है, वहीं प्रदेशवासियों को भी ताज़ा व किफ़ायती दामों पर स्वच्छ सब्जियाँ प्रयोग करने के लिए मिल रही हैं। सबसे पहले नर्सरी बेड में पनीरी तैयार करते हैं, फिर उसकी रोपाई हम मुख्य खेत में करते हैं। नर्सरी की तैयारी में भी हमें कुछ चीज़ें खास तौर पर ध्यान में रखनी होती हैं, जैसे नर्सरी में पानी मेड़ों से ऊपर नहीं होना चाहिए, लेकिन इससे अभिप्राय ये नहीं हुआ कि पानी की कमी नर्सरी में हो जाए। साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान में रखना होता है कि किसी भी छायादार क्षेत्र में हम नर्सरी तैयार न करें, बल्कि धूप वाले क्षेत्र में ही नर्सरी तैयार की जानी चाहिए।
जब आप नर्सरी तैयार करते हैं, आपके सबसे पहले चीज़ होता है कि आप कहाँ नर्सरी बनाओगे। आपका जैसे खेत है, आपका घर है, कि नर्सरी का जो लोकेशन है, जो साइट है, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो उसके लिए आपको पहले देखना पड़ेगा कि आपके खेत में जनरली क्या होता है, कोई खेत की एक कॉर्नर में हम लोग नर्सरी बनाते हैं। कॉर्नर में नर्सरी बनाते हैं जहाँ आपका थोड़ा सा ढलान हो, थोड़ा सा ऊंचाई में हो खेत से। क्योंकि अगर खेत के अगर आप बीच में करेंगे, कहीं बार वहाँ ऊंचाई नहीं होता है, जिसके कारण आपका पानी जम सकता है। तो आपको ऐसी जगह में बनाना है जहाँ थोड़ा सा ऊंचाई हो एवं वहाँ थोड़ा सा ढलान हो। तो क्या होगा, वहाँ आप जहाँ नर्सरी बनाओगे वहाँ पानी नहीं जमेगा। क्योंकि आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि जब नर्सरी बनाते हो वहाँ अगर पानी जमता है तब ए तब आपका जो पौध आप का तैयार होगा वो कभी भी आपका स्वास्थ्य जो हेल्दी जो पौध होता है वो नहीं हो पाएगा। उसके अलावा नर्सरी में आप क्या करते हैं, हम लोग छोटे-छोटे जैसे हम लोग पौध बनाते हैं, हमारे जो छोटे-छोटे पौध होता है ये सारे छोटे-छोटे बच्चे जैसे होता है, ये बहुत नाजुक होता है, इसको हर टाइम देख रेख का ज़रूरत है। इसीलिए आपको नर्सरी का ये भी ध्यान रखना पड़ेगा, ऐसे जगह में बनाएँ जहाँ आप उसको रेगुलर देख सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप एक साइड में लगा दिया वहाँ आपका नज़र नहीं जाता है। तो जनरली होता है कि आप घर के एक पास या खेत के एक पास जहाँ आप रोज़ विजिट करते हो, ऐसे जगह में आप लोग नर्सरी बनाओ। उसके अलावा जब नर्सरी आप एक बार साइट अपने देख लिया, उसके बाद वो भी देखना है कि आपके नर्सरी के पास आपका पानी भी होना चाहिए, क्योंकि नर्सरी एक ऐसी जगह है जहाँ आपको रोज़ पानी देना पड़ेगा। तो आपका एक पानी का परमानेंट सोर्स होना चाहिए नर्सरी के आसपास, नहीं तो आपको कहीं और से पानी दूर से लाना थोड़ा सा रोज़ प्रॉब्लम हो सकता है।
उसके अलावा जब आपका नर्सरी का साइट डिसाइड हो गया, तब आपको उसके बाद देखना पड़ेगा कि नर्सरी का मिट्टी कैसे होना चाहिए। पहले तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा, आप जिस जगह में नर्सरी लगा रहे हो, जिस क्रॉप का, जैसे अगर आप फूलगोभी का लगा रहे हो, उस जगह में पिछले साल कोई फूलगोभी नहीं होना चाहिए, पिछले एटलीस्ट दो तीन साल में। अगर अगर उसी जगह में जैसे आप बैंगन का लगा रहे हो या टमाटर के लगा रहे हो, अगर वो नर्सरी वाले एरिया में आपका पिछले साल बैंगन या टमाटर है तो आपका क्या होगा, उसमें आपका जो रोग बीमारी का जो चांस है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि आपके बहुत सारी बीमारी है जो मिट्टी में रह जाता है दो साल तीन साल, तो आपको उस टाइप का जगह अवॉइड करना पड़ेगा कि वहाँ जनरली कुछ होना नहीं चाहिए। उसके अलावा आपका जो मिट्टी होता है, जिसको बोलते हैं हम लोग सैंडी लोम मिट्टी होता है, जिसका पीएच भी आप लोग आजकल टेस्ट कर सकते हो, जैसे सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी है, छः पॉइंट पाँच बोलते हैं हम लोग, लेकिन ऐसा नहीं है, आप लोग मतलब फाइव सिक्स से सेवन के बीच में कुछ भी हो सकता है। ऐसा पीएच और सैंडी लोम टाइप मिट्टी होना चाहिए वहाँ, क्योंकि अगर आपका मिट्टी ज़्यादा चिकनाई होगा तो वहाँ आपका पानी जमने का चांस ज़्यादा रहेगा। जब आप एक बार मिट्टी उसका देख लिया, फिर आपको वो भी देखना पड़ेगा कि अगर आपकी नर्सरी में कोई बीमारी पहले से ही है तो आपका पौधा अच्छा नहीं बन सकता है। तो आपको नर्सरी बनाने से पहले ऐसा कुछ स्टेप्स लेना पड़ेगा जिसमें आपका अगर कोई बीमारी पहले से ही है, कोई जड़ का है, कुछ है, उसको मारने के लिए आप क्या-क्या कर सकते हो जिसमें आपका बहुत हेल्दी पौधा तैयार होगा। तो मैं आपको उसके लिए कुछ बताऊंगा कैसे कैसे आप बीमार मुक्त नर्सरी बना सकते हो। तो पहले सबसे पहले नर्सरी में हम लोग क्या करते हैं, जनरली बीज लगाते हैं। तो आप एक चीज़ कर सकते हो कि अगर आप बीज सीड ट्रीटमेंट जो बोलता है, आप सीड ट्रीटमेंट कर सकते हो, लेकिन उसमें क्या होगा, बीज को जो आप जब उसको ट्रीटमेंट करोगे, लेकिन सॉइल का जो बीमारी है, मिट्टी में जो बीमारी है, वो नहीं मरता है। ये सिर्फ आपका बीज जब उसमें से जर्मिनेशन होता है, उसमें से जब जर्मिनेशन के बाद उसको आपको प्रोटेक्ट करता है या रक्षा करता है, लेकिन आपका वो जो मिट्टी वाले बीमारियाँ है वो नहीं मारता है। तो मिट्टी वाली बीमारियाँ के लिए आप क्या करोगे, उसके लिए आप मिट्टी को ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। हमारे पास ऐसे कुछ बोलते हैं, जैसे एक फॉर्माल्डिहाइड करके एक रसायन रासायनिक है, जो केमिकल है, फॉर्माल्डिहाइड सॉल्यूशन मिलता है फोर परसेंट। तो उसको आप क्या कर सकते हो, जहां आप लोग मिट्टी में नर्सरी बना रहे हो वहाँ आप 25 एम एल जनरली लेते हैं, 25 मिलीग्राम, 25 मिली मिलीलीटर, 25 एम एल पर लीटर ऑफ आपका जितना पानी है, एक लीटर में आप 25 एम एल वो फॉर्माल्डिहाइड मिक्स करके उसको फिर आप धीरे धीरे छिड़काव कर सकते हैं। जैसे आपके पास फुहारा होता है, रोज़ कैन होता है, उसमें से मतलब हल्का सा गीला होना चाहिए। वो, वो फॉर्माल्डिहाइड ट्रीटमेंट करने के बाद आप क्या कर सकते हो, उसको जनरली काले वाले जो ब्लैक पॉलीथीन होता है, क्योंकि उसमें ब्लैक पॉलीथीन दे के फिर उसको ढक के रख देता है दस पंद्रह दिन तक।
तो उसमें क्या होता है, फॉर्मल्डिहाइड से एक गैस निकलता है जो आपका आपका जो फंगस होता है, कुछ बैक्टीरिया होता है, जो मिट्टी के अंदर रहता है, फिर उसमें से वो मर जाएगा, क्योंकि उसके लिए वो बहुत पॉइजनस होता है। तो अब जब उसका पंद्रह दिन, दस पंद्रह दिन ढक के रख दिया, उसके बाद आप पॉलीथीन फिर वहाँ से हटाएँगे। पॉलीथीन हटाने के बाद आप वहाँ अच्छे से मिट्टी को दोबारा आप उसको सारे जो ऐसे आप करते हो, उसको गुड़ाई, उसका ये करके पूरा मिट्टी को भुरभुरा बनाना पड़ेगा। उसके बाद बनाने के बाद ही आपको वो भी ध्यान रखना पड़ेगा कि जैसे आप फॉर्मल्डिहाइड ट्रीटमेंट किया, उसके बाद एकदम आपको बीज नहीं लगाना है वहाँ, क्योंकि फॉर्मल्डिहाइड जो है ना वो पॉइजनस है, वो आपके सीड के लिए भी हानिकारक हो सकता है। तो आप क्या करोगे, पहले उसको एटलीस्ट 20-25 दिन उसके बाद रख दोगे। जब पॉलीथीन हटा दिया उसके बाद 20-25 दिन आपको छोड़ना पड़ेगा। जब एक बार आपका मिट्टी तैयार हो गया, आप नर्सरी का साइट सिलेक्शन कर लिया, उसके बाद की स्टेप्स है कि आप कैसे नर्सरी का बेड बनाओगे। क्योंकि नर्सरी में आप होता है कि ऐसा नहीं है कि नीचे जैसे हमारा प्लेन है ऐसे ही हम लोग बीज लगा देते हैं, ऐसे नहीं लगा सकते। हम लोग मिट्टी को उसमें क्या करता है, जनरली जो रेज्ड बेड बोलता है, जो आपका थोड़ा सा ऊपर ऊंचा जैसे बेड बनाना पड़ेगा। ऊंचाई जनरली कितना पंद्रह से बीस या पच्चीस सेंटीमीटर तक वो ऊंचा होना चाहिए एक एक बेड का जो है। और आपका जो चौड़ाई है, चौड़ाई आप एक मीटर तक कर सकते हो और उसका लंबाई आप तीन मीटर तक कर सकते हो, जैसे भी आपका, जैसे आपका ज़मीन हुआ है। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है कि एक मीटर ही चौड़ा करना है या कि तीन मीटर ही लंबाई करना है, आप उससे कम भी कर सकते हो। जब एक बार आपका नर्सरी तैयार हो गया बेड, लेकिन नर्सरी में आपको ध्यान रखना पड़ेगा जब आप बेड बना रहे हो उसमें सफिशिएंट ऑर्गेनिक मैटर बोलता है ना, जो ऑर्गेनिक मैटर होना चाहिए। उसके लिए आपको क्या करना है, एटलीस्ट 20 से 25 किलोग्राम एफ I am जो आपका गोबर वाला खाद होता है, सड़े हुए गोबर का खाद एटलीस्ट 20 से 25 किलो चाहिए आपका 10 मीटर स्क्वायर एरिया के लिए, 10 स्क्वायर मीटर के लिए। वो वाला अच्छे से मिक्स करने के बाद तभी आप बेड बनाओगे। जब आपका बेड बन गया उसके बाद आप जब सीड लगाओगे तब आपको ध्यान रखना है कि आप सीड ऐसे ही मतलब फेंकना नहीं है वो बेड के अंदर ना, इधर उधर रेंडमली नहीं देना है आपको, उसमें पहले अच्छे से लाइन बनाना पड़ेगा। आप जैसे लाइन बनाओगे, जैसे आपका क्रॉप है, कौन सा क्रॉप है, अगर बड़ा होता है पौध तो थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टेंस रखता है। जनरली दो लाइन के बीच में कम से कम पाँच सेंटीमीटर होना चाहिए। ऐसे करके आप लाइन लगाओगे और कितने आप गहराई में बीज आपको वहाँ लगाना है। गहराई जनरली होता है वन सेंटीमीटर तक, जो छोटे-छोटे बीज होता है वो वन सेंटीमीटर तक आप लगा सकते। फिर जैसे आपका बेड बन गया, आप वहाँ बीज लगा दिया। लेकिन बीज लगाने से पहले जैसे मैंने आपको पहले भी बोला था कि आप सीड ट्रीटमेंट कर सकते हो, जो बीज को ट्रीटमेंट करते हैं आपको फंगस से बचने के लिए। पर्टिकुलरली आपका जो होता है, जैसे आप डैम्पिंग ऑफ बोलते हैं, कमर तोड़ बीमारी होता है नर्सरी में, वो बहुत खतरनाक होता है मैक्सिमम सब्जियों में। तो उससे आप क्या कर, बचने के लिए आप सीड ट्रीटमेंट कर सकते हो। सीड ट्रीटमेंट के लिए जनरली क्या यूज़ करता है हम लोग, यूज़ कर बेबिस्टीन या कैप्टान, या अगर आपके पास बेबिस्टीन कैप्टान नहीं है, डाइथेन एम फोर्टी फाइव बहुत आसानी से मिलता है, वो भी आप कर सकते हो। वो जनरली दो से तीन ग्राम एक किलो सीड से होता है, जो छोटे छोटे बीज वाले हैं, जैसे आपका गोभी है, टमाटर है, शिमला मिर्च है, बैंगन है, उसके लिए आप दो से तीन ग्राम आप वो ले लिया, कैप्टन ले लिया, उसको सीड को अच्छे से उसमें ट्रीटमेंट कर दिया, उसके बाद आप लगाओगे। उसके अलावा आपका जो नर्सरी का मिट्टी है उसमें भी आप लगा सकते हो, जैसे आपका पर मीटर स्क्वायर नर्सरी बेड है, उसमें भी आप पाँच छः ग्राम जो कैप्टन है वो पहले छिड़काई करके उसके बाद भी आप बीज लगा सकते हो। तो क्या होगा, आपका फंगस का थोड़ा सा आने का कम चांस रहेगा। जैसे आपको अब बीज लगा रहे हो, जैसे आपका एक बार बीज लग गया, उसके बाद धीरे धीरे क्या होगा, पाँच दिन सात दिन दस दिन में आपका बीज जम जाएगा, उसका फिर जर्मिनेशन शुरू हो जाएगा। जैसे ही उसका जर्मिनेशन शुरू हो गया, फिर आपको ध्यान रखना है कि वो उसका जैसे आपको दिखना शुरू हो गया कि ये जर्मिनेट हो गया, तब उसके बाद आपको क्या होगा, आप जब बीज लगाओगे आपको थोड़ा घना हो जाता है जनरली, तब आपको क्या करना है, थोड़ा सा देखना पड़ेगा ज़्यादा घना ना हो। उस टाइम आपको फिर थिनिंग करना पड़ेगा कि एक दो एक से दूसरे पौधे के बीच में कम से कम आपके आधा से एक सेंटीमीटर डिस्टेंस रहे कोई भी क्रॉप में, चाहे टमाटर हो या गोभी हो। तो क्या होगा उसमें आपका अच्छे से अच्छे से आपका हवा पानी सब कुछ अच्छे से सारे पौधे को मिलेगा। अगर आपका पौधे बहुत ज़्यादा घने रहेंगे तब क्या होता है, कई बार हवा पानी नहीं जाता है अंदर, उसके कारण बहुत सारी बीमारी आ सकता है। तो आप जब उसका हो गया दस दिन बाद, उसको एक बार पहले आप थिनिंग कर दिया दस दिन पंद्रह दिन बाद, उसके बाद जब आपका देखोगे कि आपका नर्सरी तैयार हो रहा है, आपका अराउंड हो गया, आपका बीस दिन के आसपास हो गया, जब आपका पौधे आठ से दस सेंटीमीटर तक लंबाई हो गया, तब आपको देख सकते हैं कि कई बार लो लो टेम्परेचर रहता है, कम आपका तापमान के कारण नर्सरी का प्रॉपर ग्रोथ नहीं हो रहा है, आपका सीडलिंग पौध बढ़ नहीं रहा है जैसे आप चाह रहे हो कि इस टाइम पूरा हरा होना चाहिए था, इतना बड़ा होना चाहिए था, लेकिन हो नहीं रहा है। उस टाइम आप क्या कर सकते हो, आप आपका यूरिया का एक स्प्रे कर सकते हो। यूरिया स्प्रे के लिए जनरली रिकमेंड करते हैं पॉइंट फाइव परसेंट से कम होता है। जो आपका मतलब अगर आपके पास ड्राम है, जैसे 200 लीटर का ड्राम है, उसमें आप 150 ग्राम के आसपास आप डाल सकते हो आपको यूरिया, 150 ग्राम यूरिया एक मतलब पूरा ड्राम में, 200 लीटर के ड्राम में, फिर उसको स्प्रे कर सकते हो। लेकिन आप जब यूरिया स्प्रे करोगे आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है क्योंकि उसमें नाइट्रोजन होता है। नाइट्रोजन नर्सरी में छोटे छोटे पौध होता है, वो बहुत ज़्यादा आपका नाजुक है, वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा सहनशील नहीं है, तो आपको कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि यूरिया आप जितना मर्जी डाल दिया, मतलब डेढ़ सौ ग्राम 200 लीटर में उससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उससे अगर ज़्यादा होगा तो क्या होता है, कहीं पर उसका पत्ते जल जाता है।
तो भाई अगर आप एक दो बार यूरिया स्प्रे कर दोगे तीन दिन चार दिन छोड़ के, तो क्या होगा, आपके पौध का जो लंबाई होगा वो बढ़ जाएगा, वो पूरा हरा हो जाएगा, तो उसमें आपका थोड़ा सा हेल्दी टाइप का पौध मिलेगा। फिर जैसे ही आपका वो वाला पौध तैयार हो गया, कई बार आप करते हैं एक पौध तैयार हो जाता है, जनरली आपका लगता है एक महीने डेढ़ महीने तक लगता है, आपके एरिया में कैसे तापमान है उसके हिसाब से। ये हो गया आपका नॉर्मल जो हम लोग नर्सरी बनाते हैं। लेकिन आजकल क्या है, जैसे सब्जी को आपको पता है साल भर सब्जी होता है, आजकल हर चीज़ साल भर मिलता है। हमारा सब्जियों के जैसे उत्पाद है, आपको पता होगा अभी पिछले दस साल में हमारा सब्जियों के उत्पाद डबल से भी ज़्यादा हो गया, लेकिन हमारा एरिया इतना ज़्यादा नहीं बढ़ा। ये किस कारण में हुआ है? ये हुआ है कि हमारे पास अच्छा बीज है। आजकल लोग जो नर्सरी लगाते हैं, नर्सरी बहुत अच्छे से लगाते हैं, क्योंकि एक कहावत है कि अगर आप नर्सरी में अच्छा पौधा आप लोग एक बार बना लेते हो तो आपका आधा खेती का काम हो जाता है। तो अच्छे से स्वास्थ्य या साल भर पौध बनाने के लिए भी आजकल बहुत सारी तकनीकियाँ उपलब्ध है। जैसे आप लोग ऑफ सीजन में लगाते हो, पर्टिकुलरली कद्दू वर्गीय जैसे सब्जी होता है, आपका खीरा होता है, आपका समर स्क्वैश होता है, वो आप थोड़ा सा आगे पीछे कर सकते हो कि उसके लिए। उसके लिए आप क्या कर सकते हो, आपके पास अगर पॉली हाउस है या ग्रीन हाउस है, पॉली हाउस जो आप में टेम्परेचर जिसमें कंट्रोल हो जाता है वो तो बहुत अच्छा है। तो आप पॉली हाउस के अंदर फिर नर्सरी लगा सकते हो। उसमें क्या होता है, बाहर क्योंकि आपको पता है उसका जो कद्दू वर्गीय सब्जी होता है उसके लिए जनरली आपको लगता है, आपको मार्च अप्रैल में लगता है। मार्च अप्रैल के लिए आपको नर्सरी में फरवरी में लगाना पड़ेगा। फरवरी या मार्च में नर्सरी लगता है, फरवरी या मार्च में नर्सरी आ जाता है। तो आपको क्या करना है, अगर आप उसको एक महीने पहले ऐसा आप कर सकते हो कि मैं एक महीने पहले उसको लगा दूंगा, उसी हिसाब से हमें नर्सरी बनाना है। तो क्या होगा, आपका जो फसल होगा वो एक महीने पहले से ही आना शुरू हो जाएगा। जैसे कि आपको पता है मार्केट में अगर कोई भी फसल थोड़ा सा अर्ली आ जाता है या तो नॉर्मल सीजन से लेट होता है तो आपको ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो उसके लिए आप थोड़ा सा कुछ पॉलीथीन स्ट्रक्चर, जैसे पॉली हाउस होता है, पॉली टनल होता है। जैसे अगर आपके पास पॉली हाउस नहीं है तो नर्सरी लगाने के लिए ज़रूरत नहीं है कि पॉली हाउस ही होना चाहिए। आप छोटे छोटे पॉली टनल जैसे बना सकते हो, जो बहुत ही मतलब कम पैसे में, सस्ते में, नॉर्मल जो मटेरियल है उसमें से हो जाता है। अगर आपके पास आजकल पॉलीथीन सभी जगह में अवेलेबल है, जैसे पॉली हाउस का जो पॉलीथीन होता है, आप छोटे छोटे स्टिक्स देके या छोटे छोटे आपका जो पाइप आता है हमारा, वो प्लास्टिक का पाइप आता है, वो लगा के आप छोटे से स्ट्रक्चर पॉली टनल बना सकते हो। क्योंकि नर्सरी जो होता है आपका बहुत छोटा होता है। अब नर्सरी में क्या होता है, पॉलीटनल बनाने के लिए आप 60 सेंटीमीटर 70 सेंटीमीटर तक उसको ऊंचाई कर लो, आपका टनल कोई भी पाइप दे के उसको फिर राउंड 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 बना के ऊपर से आप पॉलीथीन बना के उसको ढक सकते हो। उसमें क्या होगा, आपका नर्सरी के अंदर टेम्परेचर आपको ज़्यादा मेंटेन रहेगा। तो आपको क्या हो सकता है, उसमें आप एक महीने पहले नर्सरी तैयार कर सकते हो। पॉलीटनल वाला क्या होता है, पॉलीटनल नॉर्मल है, बाकी नर्सरी बेड जैसे आपका पहले था ऐसे ही है, उसके आप ऊपर आप पॉलीटनल लगा दिया।
ये वाला पॉलीटनल वाला जो टेक्निक है ये सक्सेसफुल है आपका उस उस टाइप का सब्जी लाइक आपका टमाटर है, शिमला मिर्च है, फूल गोभी है, बंद गोभी है, इसके लिए सक्सेसफुल है।
किसी भी क्षेत्र में खुद को स्थापित करने के लिए आवश्यकता रहती है उस क्षेत्र संबंधी बारीकियों को जानने की, ताकि हम उस पथ पर आसानी से आगे बढ़ पाएँ। खेत तैयार करने से लेकर पनीरी तैयार करना, पनीरी की खेत में रोपाई करना, उत्तम खाद व पनीरी की रोपाई में उचित दूरी का ख्याल रखना व कृषि वैज्ञानिकों की सलाह लेना कुछ ऐसी खास बातें हैं जिससे आप सफलता की ओर आगे बढ़ सकते हैं और इस क्षेत्र में फ़ायदा उठा सकते हैं।